Hello everyone, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपके postcode788 के जो आज आपका एग्ज़ाम हुआ है, जूनियर ऑफिसर का जो आपका एग्ज़ाम हुआ है उसको डिस्कस करेंगे। हम उसका भी इसमें जीके पार्ट डिस्कस करेंगे, हिमाचल जीके पार्ट डिस्कस करेंगे एंड इसके बाद इंडियन जीके की एक वीडियो आएंगी, उसमें ही हम इंग्लिश पार्ट को भी डिस्कस करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, पर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो सो that आपको हर important update time to time मिलती रहे। सो बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन जो आपका फोर्टी एट क्वेश्चन है, मेरे पास सीरीज सी है इस एग्ज़ाम की, किसकी, जूनियर जो ऑफिसर का आपका एग्ज़ाम आज हुआ है बारह बजे तक जो एग्ज़ाम था उसकी, एंड सेवन एटी एट इसका पोस्ट कोड है। So which of, uh, which scheme has been launched recently in HP to promote organic farming? तो आपको इसमें, अ, बताना है कौन सी स्कीम लॉन्च की गई है, तो इसका आंसर रहेगा सी, आपकी प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना जो स्टार्ट की गई है। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है which, uh, which has facilitated the preparations, development and sanction of project on sustain, uh, sustained livelihoods of agriculture development communities in drought prone districts of HP uh, through smart solutions in Sirmaur district recently. तो इनमें से किसने स्टार्ट की हैं, तो वो आपके नाबार्ड ने स्टार्ट की हैं। C will be the right answer. Next question है in HP sheep rearing, sorry sheep breeding farms are working at, तो कहाँ वर्क कर रहे हैं वो आपके, वो आपके बात, uh, वो कर रहे हैं आपके A Nurpur, B Karcham, C Tal and D है बोथ बी एंड सी। तो इसका जो आंसर रहेगा वो डी रहेगा, करछम। एंड आपके करछम का है आपका किन्नौर में, ताल, ताल का है आपका वो हमीरपुर में है, आपके शिमला में भी है ये और आपके चंबा में भी है, शिमला के ज्योरी में है एंड शायद से, चंबा के सरोल में है ये। ठीक है, आपके जो शीप ब्रीडिंग फार्म्स है, तो पर इसमें आपके पास सिर्फ क्या है, करछम और ये दिया गया है, इसलिए B and C will be the right answer. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। थोड़ा क्वेश्चन पेपर ब्लर्ड होगा क्योंकि ये, अ, कहीं और से आया है, थ्रू, अ, आपके सोशल मीडिया आया है, तो फिर आपको पता है थोड़ी ब्लर्डनेस इसकी इंक्रीज़ हो जाती है। तो forest area account for about what percent of total geographical area in HP. तो आपको पता है एचपी में फॉरेस्ट एरिया कितना है, sixty six point five two percent है। एंड आपको ये भी पता है कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आते हैं तो हमारे को नियरेस्ट आंसर ढूंढना होता है, तो इसका आंसर क्या रहेगा, sixty eight will be the right answer. Next है आपका HP has an estimated hydro potential of, तो HP में कितनी हाइड्रो पोटेंशियल है? तो इसका जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा twenty seven thousand four hundred thirty six megawatt की है। तो D will be the right answer. Next जो आपका क्वेश्चन है फोर्टी फिफ्थ क्वेश्चन है, regional vocational training institute for women is located at which place in HP. So इसका answer I am not sure, इसलिए मैं इसका आंसर नहीं दूंगी। आ, आपको किसी को इसका आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बता सकते हैं। नेक्स्ट आपका total panchayat in HP is three two two six, three two three three, three two four seven and three two four nine. तो इसमें जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा three thousand two hundred twenty six, A जो है आपका राइट रहेगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, Ghorasaru lake is located in which district of your HP. तो इसका जो आपका आंसर रहेगा तो इसका आंसर रहेगा आपका सी चंबा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हिमाचल प्रदेश की कौन सी प्रमुख नदी का सहायक नदी सिलू सिउल सॉरी सिउल नदी है। तो Siul river is a tributary of which main river of HP. तो किसकी है वो आपकी डी रावी नदी की ट्रिब्यूटरी है। नेक्स्ट आपका Vashisht water spring is located in which district of HP, Kullu, Sirmaur, Solan and Shimla. तो इसका जो आपका आंसर रहेगा वो ए कुल्लू रहेगा। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है जो आपका कियादा जो दून वैली है is located in which district of Himachal Pradesh. तो ये किस डिस्ट्रिक्ट में है? ये आपके सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में है। ठीक है, A will be the right answer. अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है drum raiding is a custom of which district in Himachal Pradesh. मुझे इसका आंसर नहीं पता है, आपको अगर इसका आंसर पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बता दीजिए। The next है आपका the old name of Baijnath was, तो इसका जो आपका होगा Karigram is the right answer. Next है कुमारसेन जो princely state was founded by whom, तो इट ये किसके द्वारा आपके किरत सिंह द्वारा फाउंड किया गया है। नेक्स्ट है आपका जो हिमाचल प्रदेश का लास्ट क्वेश्चन है जीके से रिलेटेड, तो old school the oldest school of painting in Himachal Pradesh is, तो कहाँ है ये आपका? ये आपका है बसोली जो है आपका ओल्डेस्ट स्कूल है आपके पेंटिंग के लिए हिमाचल प्रदेश में। इस पार्ट में हम सिर्फ इतने ही क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट पार्ट में हम इंडियन जीके प्लस ये आपका जो इंग्लिश का पार्ट है वो डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए एंड इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए for more videos. Thank you.